आज मैं बनाने जा रही हूँ करेले की सबजी करेले की सबजी बनाने के लिए सबसे पहले मैंने यहां पर करेले को बारे की से काट लेया च्छटे च्छटे टुक्रों में और इसको मैं सबसे पहले बॉयल कर लेती हूँ बॉयल करने के लिए मैंने कुकर में पाणी ले रखा अब मैं इसे गैस पे चाहा देती हूं जिससे यह बॉयल हो जाएगा जैसा कि आपने देखे करेले को मैंने बॉयल होने के लिए चाहा दिया है उसके बाद मैं यहापर करेले का ग्रेवी के लिए मसाले को मैस कर लेती हूं जिसके लिए मैंने यहां पे लिए आवा है तेमाट लहसन हडी मिर्च और अध्रक इस सबको मैं मैस कर लेती हूं देखे मैंने सबको पीस लिया है यह प्याज यह अध्रक लहसन और यह टमाटर चलिए तब मैं दिखाती हूं मैंने मसाले में क्या सब लिया हुआ है मसाला में मैं ली हूँ नमक, फल्दी, मिर्च पॉडर, जीरा धन्या पॉडर मैंने या पर गोटा जीरा लिया हुआ है और यह सरसो का तेर देखिए मैंने करेले को भी बॉइल कर लिया है यह अच्छे से बॉइल हो गया है अब मैं इसके अंदर का बीच को निकाल लेती हूं इसे भी मैस करना है जैसा कि आप देख रहे हैं मैंने सारे बीच को निकाल लिया है सारे करेले में से अब मैं इसे मैस कर लेती हूँ देखिए तो मैंने सारे बीच को मैस कर लिया है चलिए तो मैं करहाई चरहा करके जल्दी से इसे बना लेती हूँ इसे गर्म होने के लिए छोड़ देते हैं, देखिए मेरा कर्हाई गर्म हो गया है, अब मैं इसमें दे रही हूं, तेल, तेल को अच्छे से पकने के लिए फ्रादर के लिए छोड़ना होगा, मेरा तेल अच्छे से गर्म हो गया है अब मैं इसमें वो करेले को गिरा रही हूँ इसे अच्छे से प्राय करना है इसमें शवर नमक देखा हैं टेस्ट के लिए अच्छे से फ्राय करना है अच्छे से फ्राय हो गया है अब मैं इसे निकाल लेती हूँ अब मैं इसका ग्रेवी बना लेती हूँ ग्रेवी के लिए मैंने तेल कराय में गर्म होने के लिए छोड़ दिया था अब ये कर्म हो गया है सबसे बहले मैं इसमें दे रही हूं जीरा अब देशन में रखे रखे पग गया हूँ, वीरा भी पग गया, अब मैं से दे रहे हूँ क्यार अब मैं से दे रहे हूँ तमातर का प्यूरी और जिंजर लहसन का अब यह सा कोच्छे से मिला लें अब यह हलका फ्राय हो गया है अब मैं इसमें स्वाब के निशार दे रहे हूँ अब मैं इसमें दे रहे हूँ एक चमच जीरा और धनिया का पॉटर एक चमच लाल मेट पॉडर यह अच्छे से प्राय हो गया है अब मैं इसमें दे रहे हूँ और सापड़ज से तया है ईक चमच गरम मसाला और हमें काचुड़ी लगा हे दहारा हे स्वेश केट़ने केली रख़ा है टो कर देने केलीं अब मैं इसमें दे रहे हूँ पाणई यह शोड़ी हुम यह मेरा मसाला भीतु तयार है अब मैं इसमें दे रही हूं पानी यह मैंने अच्छे से मिला लिया है अब मैं इसे थोड़े के छोड़ देखें ताकि यह अच्छे से गर्म हो जाए यह अच्छे से पख गया है अब मैं इसे दे रही हूं करेले को थादर करेला भी इसमें छोड़ना होगा ताकि रास्त का सारा स्वात करेले भी भी आगा है चले रिसे दोनी अच्छे से पख गया है बहुत अच्छा फिर अब मैं इसे निकाल लेती हूं तो देखिए यह मेरे करेली की सब्जी बन के तयार है यह खाने में बहुत ही स्वादिष्ट होता है आप इसे जरूर एक वाज़ाए